सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज के वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NIFTY 50। आज आज के दिन NIFTY 50 ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया एंड इसमें टॉप गेनर्स जो आज के दिन है, जो आज के दिन जिन जिन स्टॉक्स ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म करा है, टॉप गेनर्स टॉप फाइव के बारे में हम बात करने वाले हैं जिसने आज काफ़ी अच्छा परफॉर्म करा है एंड उसमें अपॉर्चुनिटी भी बनती है। स्टॉक कैसा है कैसा नहीं है सबके बारे में बात करेंगे। उससे पहले सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना और इसके साथ ही सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस करके ज़रूर से ऑल पे सेट कर देना। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। एंड एक और चीज़, नो रिकमेंडेशन एट ऑल, किसी भी स्टॉक में कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, प्योरली एजुकेशनल पर्पस का ये वीडियो है। और आगे बढ़ते हैं, सबसे पहला जो टॉप गेनर है वो है एक्सिस बैंक। यहाँ पे देख सकते हो आज के दिन NIFTY 50 में सबसे ज़्यादा जो गेन हुआ है वो इसी में हुआ है, 3.82% लगभग 4% का। मैंने इसके ऊपर कल ही वीडियो बनाया था, मैं आपको दिखा भी सकता हूँ, ये देख सकते हो मैंने कल ही इसके ऊपर वीडियो बनाया था कि यहाँ पे जो है बहुत बड़ा मौका है, छोड़ना मत करके। और इसमें मैंने आपको बताया था कि बहुत ही जल्द यहाँ पे जो है ये एक ब्रेकआउट की तरफ जाएगा और ये गैप जो है बहुत ही जल्द फिल होगा। आप वीडियो को देखना, आप समझ जाओगे। और उसके बाद मैंने कहा था कि अगर ब्रेकआउट होगा तो इसमें एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आएगी। यहाँ पे जो है कोई रेजिस्टेंस इसे नहीं मिला है बल्कि ब्रेकआउट मिला है और फ्रेश ब्रेकआउट है, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे ज़रूर से एक अपॉर्चुनिटी बनती है। और एक्सिस बैंक स्टॉक भी काफ़ी अच्छा है, मुझे अच्छा लगता है। मैं कोई रिकमेंडेशन आपको नहीं दे रहा हूँ। यहाँ पे फ्रेश ब्रेकआउट है तो यहाँ पे एक अच्छा मोमेंटम, एक नया मोमेंटम देखने आपको मिल सकता है और हो सकता है स्टॉक थोड़ा गिरे और एक बार रिटेस्ट करे, ठीक है, चांसेस कम है बट देखते हैं। अगर रिटेस्ट करता है तो यहाँ पे भी अपॉर्चुनिटी होगी क्योंकि ये रेजिस्टेंस जो है जिसने तीन बार रेजिस्टेंस दिया है वो अब सपोर्ट बन जाएगा और एक अच्छी रैली आएगी, यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम यहाँ पे हमें दिख सकता है। तो हाँ, बहुत अच्छी बात है, फ्रेश ब्रेकआउट पे जो है एंट्री ली जा सकती है। पहला हो गया। दूसरा यहाँ पे हम बात करने वाले हैं hero motocorp के बारे में। मैंने इसके ऊपर पहले भी वीडियो बनाया था, आई थिंक uh, ये देख सकते हो यहाँ पे मैंने वीडियो बनाया था आज से चार पाँच छः दिन पहले मैंने बनाया था और मैंने आपको बताया था कि जब तक इसमें जो है ये तेज़ी ब्रेकआउट के बाद मैंने आपको बताया था जब तक ये तेज़ी जो है वो ख़त्म नहीं होती है, जब तक थोड़ा डाउनफॉल नहीं आता है, तब तक इसमें कुछ खास अपॉर्चुनिटी हम नहीं देख सकते। तो वही चीज़ यहाँ पे जो तेज़ी है वो कंटिन्यू है। यहाँ पे जो मोमेंटम है जो ब्रेकआउट के बाद जनरली आता है, जिस मोमेंटम की बात मैं एक्सिस बैंक में कर रहा हूँ, वो भी यहाँ पे जो है कंटिन्यू है। अगर यहाँ पे थोड़ी बहुत गिरावट होगी उसके बाद हम कुछ अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, बट फिलहाल के लिए मैं इसमें कोई अपॉर्चुनिटी नहीं देख पा रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं, इसके गेंस के बारे में बात करें तो ये सेकंड था, 3.45% गेंस थे इसमें। उसके बाद एम एम मतलब महिंद्रा एंड महिंद्रा, यहाँ पे अगर आप देखोगे इसमें भी एक ब्रेकआउट तो है with very good volume, but ये जो है एक बहुत मेजर ब्रेकआउट नहीं है, एक फ्रेश ब्रेकआउट नहीं है मैं कहूँगा।
क्योंकि जो रेजिस्टेंस था इन दो रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है इसने, लेकिन अभी भी जो ऑल टाइम हाई का रेजिस्टेंस है वो अभी भी बाकी है, तो ऑल टाइम हाई ब्रेक नहीं हुआ है। तो अगर कल भी यहाँ पे एक अच्छा वॉल्यूम रहता है और एक अच्छी तेज़ी इसमें देखने मिलती है तो फिर ये ब्रेकआउट जो है यहाँ पे मिल सकता है। अगर इसका ब्रेकआउट मिल गया इस वाले रेजिस्टेंस का जो ऑल टाइम हाई का है, तो यहाँ पे फिर से एक अच्छी तेज़ी हमें देखने मिल सकती है यहाँ पे एक फ्रेश ब्रेकआउट के बाद, अगर अच्छा वॉल्यूम होता है उसके साथ। तो अगर ऐसा नहीं होता है, अगर यहाँ से रेजिस्टेंस देखने मिलता है तो फिर कुछ अपॉर्चुनिटी अभी के टाइम पे नहीं दिख रही है मुझे, लेकिन हाँ वो हम कल बात करेंगे जो भी होगा। आगे बढ़ते हैं और इसका परसेंटेज आप देख सकते हो 3.39% है। मतलब देखो निफ्टी 50 के स्टॉक्स 3-3% आज ऊपर गए हैं, कोई तो 4% के आसपास था एक्सिस बैंक। तो यार आज काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस था, ओवरऑल निफ्टी ने भी आज काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। आगे बढ़ते हैं विप्रो की तरफ। विप्रो में भी यहाँ पे हमें 2.37% देखने मिल जाता है, लेकिन विप्रो में मैं कहूँगा कुछ खास अपॉर्चुनिटी नहीं लगती है मुझे। जो यहाँ पे रेजिस्टेंस का एरिया था वो अब यहाँ पे, जो सपोर्ट का एरिया था सॉरी, वो अब यहाँ पे पहुँच चुका है। तो मुझे लगता है यहाँ पे जो सपोर्ट है वो रेजिस्टेंस बन गया है और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस हमें देखने मिल सकता है। और वैसे भी मैं हमेशा कहता हूँ कि विप्रो जो है मुझे वो फंसा हुआ लगता है एंड मुझे लगता है विप्रो से बहुत बहुत बढ़िया आईटी कंपनीज आपको बहुत ईजिली मिल जाएंगी, आपको रिसर्च भी नहीं करना होगा और काफ़ी मैंने डिस्कस भी किया हुआ है। खैर यहाँ पे मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, मुझे लगता है यहाँ पे एक रेजिस्टेंस इसे मिल सकता है क्योंकि पहले भी इसने जो यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया था। अगर कल के दिन बहुत अच्छी वॉल्यूम होती है, आज से भी काफ़ी अच्छी होनी होगी, बहुत अच्छी वॉल्यूम होती है और ब्रेकआउट होता है, तो फिर यहाँ पे हम मान सकते हैं कि यहाँ पे जो है कहीं ना कहीं यहाँ पे थोड़ा सा तेज़ी मिला है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे इसका ब्रेकआउट होगा तो ये रेजिस्टेंस देगा, इसका ब्रेकआउट होगा तो यहाँ पे रेजिस्टेंस आएगा, ये जो जोन है ये पूरा जोन रेजिस्टेंस देगा। तो यहाँ पे मुझे लगता है इसमें जो है अभी थोड़ा बाकी है, ये थोड़ा और टाइम स्पेंड करेगा, कंसोलिडेट करेगा, इस तरह से इस तरह से जो कंसोलिडेट कर रहा है वैसा ही कंसोलिडेट करेगा। बाकी हाँ, नो रिकमेंडेशन एट ऑल। और आज के दिन का लास्ट स्टॉक जो कि है टाटा मोटर्स, और कल का दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि कल के दिन जो है लिस्टिंग होने वाली है टाटा टेक की। तो टाटा टेक के लिस्टिंग से यार ऑब्वियसली फ़र्क तो पड़ेगा यहाँ पे मुझे लगता है। और आज के दिन अगर आप देखोगे तो आज के दिन यहाँ पे अलॉटमेंट था, बहुत लोगों को मिला, बहुत लोगों को नहीं मिला। आप कमेंट करके बताना कि आपने अप्लाई किया था, अलॉट हुआ नहीं हुआ, सब कुछ आप बता सकते हो। बाकी हाँ, मैंने एक वीडियो में डिस्कस भी किया हुआ था कि आईपीओ में क्या है, कब क्या डेट होने वाला है और अलॉटमेंट के बाद क्या कर सकते हैं, सब मैंने बात किया हुआ है कि मेन बात तो ये है कि अलॉटमेंट के बाद क्या करना है। अलॉटमेंट अलॉटमेंट का तो ठीक है यार, लेकिन हम इन्वेस्टर से हमें लॉन्ग टर्म देखना होता है, हम शॉर्ट टर्म में अलॉटमेंट हुआ, गेंस आया, लिस्टिंग गेंस के बाद निकल गई, ये सब काम नहीं करते मैं मैं तो नहीं करता। और यहाँ पे अगर आप देखो कि कल यहाँ पे ब्रेकआउट आया था, आज यहाँ पे सेम वॉल्यूम, यहाँ पे देखो सेम वॉल्यूम के साथ एक अच्छी तेज़ी आज के दिन हमें देखने मिली और यहाँ पे जो है ब्रेकआउट कंटिन्यू है, तो मुझे लगता है यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है। अगर यहाँ पे स्टॉक थोड़ा सा नीचे आता है और यहाँ पे रिटेस्ट करने आता है इस जोन में, तो यहाँ पे जो है फिर से यहाँ पे एक रिटेस्ट के बाद अच्छा मोमेंटम बनेगा। बट मुझे लगता है शायद ही ऐसा होगा, स्टॉक नीचे आने वाला है, क्योंकि कल भी मुझे लगता है शायद ही नीचे आए अगर अलॉटमेंट सही तरह से होता है। और टाटा टेक का आईपीओ है, टाटा का आईपीओ है, उसमें भी टाटा टेक एक बहुत अच्छी कंपनी, तो मुझे लगता है यार कि यहाँ पे नीचे आने के चांसेस कल के दिन तो कम ही है और उसके बाद आगे का पता नहीं। तो मुझे लगता है यहाँ पे फ़िलहाल के लिए मुझे लगता है नीचे नहीं आएगा और यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम, एक नई तेज़ी यहाँ पे देखने मिलेगी। तो यहाँ पे भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है फ्रेश ब्रेकआउट में। तो बस यार एंड करते हैं यहाँ पे वीडियो को, काफ़ी ज़्यादा बातचीत हो चुकी है और मिलेंगे यार किसी और वीडियो में। वीडियो में मैं आपको एक बार और बता दूं, कोई, कोई भी तरह का किसी भी तरह का रिकमेंडेशन मैं नहीं प्रोवाइड कर रहा हूँ, प्योरली एजुकेशनल पर्पस का ये वीडियो है, कोई भी क्वालिटी रिकमेंडेशन नहीं है। एंड करते हैं, जय हिंद एंड thanks for watching.